देखिए, गौने गई हुई दुल्हनिया की विदाई होती है और नैहर नैहर होता है, घर घर होता है। तो अभी वो गए हैं ससुराल, दुल्हन की बन करके वो ससुराल एनडीए में गए हैं।
अच्छा, कुछ दिन
बहुत जल्द ही तलाक होगा इस नई नवेली दुल्हन का, और पुनः वह घर वापस आएगी तो इंडिया का सरकार बनेगा। कह तो रहे हैं कि मोदी को अगर भाजपा के लोग नहीं बालक किए तो भाजपा को ज़मीन नहीं मिलेगी खड़ा होने की। मोदी ही सबसे बड़ा कलंक है भाजपा का और मोदी ही सबसे बड़ा विनाश का कारण बनेगा भाजपा का। क्योंकि भाजपाइयों से हमारा लगाव इसलिए है क्योंकि वो भी इंडियन है, Aadhaar card, voter ID Bharat सरकार का है।
लगाव रहे।
भाजपाई कह रहे हैं कि अब हम राम मंदिर नहीं जाएंगे, तो उनसे मैं कहना चाहता हूँ आओ हमारे पास, हम अफगानिस्तान का दे दे रहे हैं टिकट और चले जाओ अफगानिस्तान। अब तुम लोग छोड़ो भारत, ऐसे गद्दारी का भाषा अब ऐसा देखो, यही वक्त होता है रमन भाई, इसीलिए आदमी को उछल करके बहुत ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। ये चोर था और Rahul Gandhi गलत नहीं कहे थे कि चौकीदार चोर था, चोर है, चोर था, चोर है और चोरी ही करेगा।
अच्छा।
तुम्हारा दुर्भाग्य हमारा दुर्भाग्य पुनः है कि ऐसा निकम्मा, निकृष्ट और नीच सोच वाला पुनः प्रधानमंत्री भारत का बनने जा रहा है।
साथियों नमस्कार, इस वक्त मैं वाराणसी में हूं और वाराणसी में बातचीत करने के लिए हमारे साथ किसी परिचय के मोहताज नहीं है बनारस वाले मिश्रा जी। हालांकि चुनाव का जो परिणाम था इसको लेकर मैं इनसे चर्चा करूंगा। बनारस में मोदी जी को लेकर भी चर्चाएं तेज हैं। जिस तरह से उनका चुनाव रहा, दो बार पीछे होना और लगभग दोपहर बाद तक पीछे होना, ये कहीं न कहीं चर्चाओं का विषय बना हुआ है। हम बातचीत करेंगे मिश्रा जी से। बहुत स्वागत है सर बातचीत करने के।
बहुत बहुत धन्यवाद रमन जी।
चुनाव तो सर जिस लड़ाई को आप लड़ रहे हैं लगभग देखा जा रहा है वही परिणाम आया।
नहीं, लड़ाई हम लोगों की नहीं थी, लड़ाई पूरे भारत की थी। हम आपके चैनल पे कई बार बोले हैं कि अब की बार 2024 का जो चुनाव होने वाला है वो भारत बनाम भाजपा का होने वाला है। लोग मजाक में ले रहे थे, लेकिन हम ज़मीनी हकीकत पे घूम रहे थे और जिस तरीके से महिलाओं और बेटियों में ज़बरदस्त आक्रोश था, सिलेंडर के दाम को लेकर के, बच्चों के फीस को लेकर के, टमाटर 300 रुपया का बेचा नरेंद्र मोदी ने और नीबुआ बिक गया, तो आटा चावल दाल जो है, तो इस, इस मूलभूत सब जो दाम बढ़ोतरी था, इससे महिलाओं ने बहुत ज़्यादा आक्रोशित थी। बच्चों का पेपर लीक का मामला था, किसानों के छातियों पर गोली दागने का मामला था, पहलवान बेटियों का बलात्कार करने का मामला था, मणिपुर में नंगा बच्चियों को जलाने और मारने का मामला था। तो इससे नरेंद्र मोदी का जादू चल नहीं पाया। और नरेंद्र मोदी जी जादू क्या चलाते हैं, नरेंद्र मोदी जी बेवकूफ़ाना हरकत करते थे और देश की जनता उनका मज़ा लेती थी और देश की जनता उनको जिताती थी अपने मज़े लेने में। लेकिन मज़ा इतना बड़ा सज़ा हो जाएगा भारत देश की जनता के लिए, उसको सन 2024 में समझ में आया। और कोई विपक्ष के लोग लड़े या नहीं लड़े, इस बात से तो हम नहीं इस पर टिप्पणी करेंगे, लेकिन मुझे पहली दफ़ा अपने जन्म के बाद मैंने देखा कि जनता लड़ गई भारतीय जनता पार्टी से, तो जनता खुद चुनाव लड़ी और कैंडिडेट इसमें नहीं लड़ा, ना तो कोई राजनीतिक दल लड़ा। भारत की गांव गिराओं की जनता, शहर कस्बे की जनता महंगाई और बेरोज़गारी पर लड़ गई और लड़ करके औकात में ला दिया नरेंद्र मोदी और भाजपा के सरकार को।
चलिए एक सवाल और उठ रहा है, जिस तरह से हम तो ज़्यादातर देखते हैं कि जहां परिवार वोट देता है वहीं लगभग पूरा परिवार वोट देता है, लेकिन जो बड़ी मीडिया है, बड़े बड़े राजनीतिक विश्लेषण जो जब करते हैं, कहते हैं कि महिलाएं ज़्यादातर मोदी को पसंद कर रही हैं, पुरुष चाहे जहां वोट करें, ऐसा क्या है सर?
नहीं, अब आ, अब महिलाएं क्यों पसंद करेंगी? नरेंद्र मोदी का मुंह में तो कोई जो है वो ऐसा तो है नहीं कि सोने का आँख है, सोने का नाक है। नरेंद्र मोदी भी वैसे ही जनरल आम पुरुषों की तरह हैं। और नरेंद्र मोदी की क्या क्वालिटी है वो
मुस्लिम महिलाओं को कहते हैं कि तीन तलाक वाली बात है,
सुनिए ना, नरेंद्र मोदी का चेहरा मोहरा भी बहुत बढ़िया नहीं है, अमिताभ बच्चन जैसा या अक्षय कुमार की तरह। नरेंद्र मोदी की भाषा शैली एकदम टपोरियों की तरह है, गली के लुच्चों के टाइप के है। ये गाली नहीं है, ये बनारसी लैंग्वेज है कि जो बोलने का तमीज़ जिसको ना होता है उसको लुच्चा कहते हैं लोग। तो तमीज़ भी नहीं है। आपने देखा मंगलसूत्र तो भैंस तो हिंदू तो मुसलमान, तो बेचारा उसी में उलझ करके लटक के रह गया। तो नरेंद्र मोदी के अंदर कौन सी ऐसी बड़ी विशेषता है कि महिलाएं उनको पसंद करेंगी झूठ बोलने पर?
वही गैस सिलेंडर की बात करते हैं, कहते हैं पाँच किलो राशन मिल रहा है, यही सब बातों को लेकर कहते
नहीं नहीं नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है। नरेंद्र मोदी पाँच किलो राशन रहता तो नरेंद्र मोदी यहाँ डेढ़ लाख के अंतर से जीतते। पाँच किलो का राशन का हवा रहता तो अयोध्या हारते। पाँच किलो राशन का अगर स्थिति रहता तो Samajwadi party सैंतीस सीटें जीतती, देश की तीसरी नंबर हो जाती। देखिए, भरमा नहीं सकते। हम भले राजनेता बन जाएं, लेकिन हम ये कहिए कि हम आम गरीब गुरबा के मुद्दे पर उनको भटका करके कितने दिन तक भटका लेंगे। नरेंद्र मोदी को यह जो राजनीतिक करारा तमाचा दिया है भारत की जनता ने, अब भाजपाइयों को समझ लेना चाहिए। और जानते हैं सबसे बड़ा फैक्टर सरकार जाने का क्या है? नरेंद्र मोदी तो खुद बदजुबानी था, उसके सारे मिनिस्टर बदजुबानी थे, उसके जो नीचे के कार्यकर्ता थे वो जो अन्य दूसरे हिंदुओं को गाली देता था ना, ये सबसे बड़ा फैक्टर है। एनालिसिस कर लीजिएगा। नरेंद्र मोदी और भाजपा को भाजपाई कार्यकर्ताओं की भाषा ले डूबी है और अभी भी नहीं सुधर रहे हैं। और हमको लगता है ये एकदम निस्तनाबूत हो जाएंगे। और उसका चाणक्य amitshah कह रहा था कि कांग्रेस मुक्त भारत पचास साल हेन तेन, भुला गया बेचारा। कहाँ गया इन सबों की भाषा? ये भाषा खा ले गई। और
लगातार चार सौ पार amitshah।
आ, नहीं नहीं, लगातार चार सौ पार का amitshah, हाँ वो चालीस पार दो सौ चालीसों नहीं पार कर पाए जो है, और कह रहे हैं चार सौ पार। जनता लड़ी और जनता को तहे दिल से धन्यवाद है कि जब जब किसी राजनीतिक आदमी या किसी राजनीतिक दल में ये घमंड आ जाएगा कि हम ही सर्वे सर्वा हैं, तब तब लतिया करके जनता नीचे उतार देती है। नरेंद्र मोदी का मुंह देखने लायक है। और भाजपा का तो विनाश खुदा नरेंद्र मोदी के कारण हो गया है।
भाजपा का इतना बुरा विनाश होगा अभी अगर नरेंद्र मोदी नहीं समझेंगे, नहीं उनका क्रियाक्रम आप लोग करवाएंगे पत्रकार महोदय, तो नरेंद्र मोदी भी विनाश के कगार पर खड़ा है और भाजपा तो एकदम में विनाश खत्म हो जाएगा।
सरकार सर बना रहे हैं, क्या कहेंगे इनको? जनता तो अगर देखा जाए तो किस तरह से बार काफ़ी धोखा दिया है, तो क्या इस्तीफा दे देना चाहिए?
अरे वो निर्लज आदमी मर्दे, वो, वो, वो इस्तीफा देगा। अरे किसी स्वाभिमानी Rahul Gandhi के बारे में बोलते तो एक बार हम समझते, तेजस्वी यादव Akhilesh Yadav के बारे में बोलते, थोड़ा सा देखो जो दानेदार लोग हैं उनके बारे में ये सवाल किया करो। हाँ निर्लज टाइप का आदमी नरेंद्र मोदी, उसको लाज है, वो देगा नैतिक जिम्मेदारी पर। दस लाख पार कर रहा था बनारस में, जनता मार कर थप्पड़ दिया, डेढ़ लाख पर समेट दिया। अफसोस इस बात का है कि इंडिया गठबंधन का कैंडिडेट ढंग से नहीं लड़ा, नहीं तो नरेंद्र मोदी हार जाता और बनारस के राजनीति में इतिहास खड़ा हो जाता। जो गठबंधन का हमारा प्रत्याशी था वो लड़ा ही नहीं गुरु, सच्चाई तो ये बात, जनता लड़ी है, जनता लड़ी है और श्रेय उसके सर पर बांधा जा रहा है बेचारे।
जनता लड़ गई। नहीं नहीं, हर सीटों का अगर देखा जाए तो जनता खुद चुनाव लड़ी है,
हाँ, और जनता चुनाव इसलिए लड़ी। आप देखें राम मंदिर के उद्घाटन के बाद से नरेंद्र मोदी का एक भी जादू नहीं चला, एक भी भाषा नहीं चला, एक भी भाषण नहीं चला, एक भी रणनीति नहीं चला। जानते हैं कारण क्या है? खुद नरेंद्र मोदी ही भाजपा के लिए काल बन गया है। ये भाजपाइयों को सुनने के बाद थोड़ा अब वो लगेगा, लेकिन हम सनातन धर्म में बिलोंग करते हैं, हम सनातन धर्म को मानते हैं, ब्राह्मण जाति से हैं, इसलिए मैं उनको एक बार फिर से पुनः सुझाव देना चाहता हूँ कि अगर बचना चाहते हो तो नरेंद्र मोदी का शुद्धक वाला दाढ़ी बाल बरौन ये आईब्रो सब छिलवा दो। माँ मर गई थी उसकी, बाल नहीं बनवाया, सनातन धर्म का विरोध किया, हिंदू धर्म का अपमान किया, उसके बाद वैसा ही बाल दाढ़ी शुद्धका में जा कर के राम मंदिर का उद्घाटन किया। श्री राम ने जब आँख खोला तो वो आग बबूला होकर के भस्म कर दिए। अभी तो चेताया है, राम जी भी बड़े दयालु हैं ना, चाहते ना तो पूरा क्लीन स्वीप कर देते, ख़त्म कर देते भाजपा को।
थोड़ा सा मौका दे दीजिए।
थोड़ा मौका इसलिए दिए कि अगर तुम पापी भी हो और सनातन का काम किए हो, पापी भी हो, धर्म का काम किए हो, तो थोड़ा तुमको जगह मिल जाएगा। इसलिए मैंडेट नहीं दिया श्री राम ने, सिर्फ 240 पे ला करके पेंडुलम की तरह लटका दिया। लिया भाई लटको बेटा इधर से उधर। और तुम्हारे जो साथी दो ठो दिए हैं श्री राम जी, Nitish Kumar और Chandrababu Naidu, ये सब तुमको हिलाते रहेंगे।
क्या मानते सर ये दोनों जो लगातार चर्चाएं हैं, हालांकि Chandrababu Naidu नीतीश को लेकर चर्चाएं कब थी जब 400 पार की बात चल रही थी, लेकिन जब से बहुमत नहीं पाए हैं लगातार एक तरफ मोदी जी हैं तो एक तरफ नीतीश जी, एक तरफ Chandrababu Naidu जी।
देखो मदारी को कभी देखे हो?
हाँ बिल्कुल देखे हैं।
एक बंदर रहता है, उसका डोर उस मदारी के हाथ में रहता है।
जी।
तो जो जो डोर है जिसके हाथ में, वो डोर जो है Chandrababu Naidu के हाथ में हो गया। एक खुद डमरू हिलाता है वो, तो जो डमरू है वो नीतीश बाबू हो गए। अभी बनरा नाचेगा पाँच सालों सही, चंद्रबाबू और नीतीश उसको डग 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 करेंगे। नीतीश मतलब डमरू बजेगा और चंद्रबाबू पा हाँ, अब उसकी किस्मत के ऊपर है।
तो पाँच पाँच साल तक की और कम सर।
दाढ़ी बार नहीं बनवाएगा तो छः महीने में सरकार गिर जाएगी भाजपा की।
अच्छा,
मैं बार बार कह रहा हूँ, चेता रहा हूँ, आपके चैनल से उनको सुझाव दे रहा हूँ कि तुरंत बिना कुछ काम किए jpnadda, amitshah पकड़ करके नरेंद्र मोदी को किसी सैलून में ले जाएं, ना हो तो बनारस चले आवें, वहाँ पंडा है हमारे घाट का, हम सेट कर देंगे। दाढ़ी बार अस्तूरा से बनवा करके पिंडा सिंडा अपने माई का पार करके पार करके माई गंगा से क्षमा मांगे और अपने माँ को बैकुंठ भेजे। उसके सर पर ना उसकी माँ की आत्मा नाच रही है, इसीलिए उसका ना भाषा चल रहा ना जादू चल रहा। कहाँ गया कुल कहानी? और चौदह नई स्कूल था, भगवाने बन रहा था। चंपत रायवा कहाँ है जो विष्णु का अवतार बता रहा था इसको? चंपत रायवा विष्णु का अवतार इसको बता रहा था। बताओ, अहंकार खा गया, अभी भी नहीं सुधर रहे हैं, अभी और लतियाए जाएंगे। जनता का हम कहे थे ना आपके चैनल पर, एक दौर ऐसा आएगा भाजपाइयों का कि जब लोग अपने गाड़ी और छतों पर से भाजपा का झंडा उतार करके और चिल्ला चुरा के कहेंगे भैया हम भाजपाई नहीं, हम भाजपाई नहीं।
ये हाल होने वाला।
ये दिन होगा, लिख लो इसको, याद कर लेना।
अच्छा,
अगर दाढ़ी मोछ बरौनी नहीं बनवाया है ब्रो नरेंद्र मोदी, तो ये पाप लगेगा और जनता दौड़ा के मारेगी, भाजपाइयों को मारेगी, इस बात को याद रखिए।
बड़े बड़े शंकराचार्य जिस तरह से राम मंदिर को लेकर कहे थे, इनको आज वही दिन सर देखना पड़ रहा है।
अरे यार, तो आप गुरु गुरु का अपमान इस धरा पर कभी क्षमा नहीं है। बताइए, शंकराचार्यों के हृदय से वो जो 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 हमारे वहाँ के थे शंकराचार्य जी, जो बड़े बुजुर्ग से हैं, पुरी के हैं कि कहाँ के, निश्चलानंद जी, आंख से आंसू टपक गया था और शंकर के अवतार थे। राम से विरक्त किया, राम से दूर किया, इसलिए राम ने नरेंद्र मोदी को किसी काम का नहीं छोड़ा। और अभी भी ये अहंकार है। देखो, श्री राम ने अपने दरवाजे पर अयोध्या अयोध्या से अवधेश प्रसाद को जिता दिया। और ये कहाँ गया ब्रांडिंग करने वाला, जो राम को लाए थे हम हम उनको लाएंगे। कुलीन का मुँह। आज ये भाजपा के लोग अयोध्या वासियों को गाली दे रहे हैं, बताओ पाप कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? अब अयोध्यावासी कलंकित हो गए, श्री राम और सीता का अग्नि परीक्षा की बात कर रहे हैं। अरे कुकर्मी, अरे हरामजादों, अभी तो वक्त है, सुधरो जुबान पर, नहीं तो धरती निगल जाएगी और सूरज जला देगा, आग भी नसीब नहीं होगा। इनसे कह दीजिए कि अभी भी जुबान अपना संभाल लें, जुबाने के तो मारे मारे फिर रहे हैं।
आज देखे हो कल का बैठक था, कैसा था नरेंद्र मोदी का मुँह, तुम बताओ।
थोड़ा साइलेंट थे।
<laughs> साइलेंट नहीं थे, पाप दिख रहा था, पाप।
लेकिन सर एक चीज़ और, विपक्ष जितना खुशी मनाया उतना कहीं ना कहीं पक्ष नहीं मना पाया। मैंने देखा कि जिस तरह से आतिशबाजी Samajwadi party कार्यालय लखनऊ पर हुई, तमाम जगह हुई, इनकी लेटू धरी की धरी रह गई।
अरे यार नेता अभी कह तो रहे हैं कि मोदी को अगर भाजपा के लोग नहीं बालक किए तो भाजपा को ज़मीन नहीं मिलेगी खड़ा होने की। मोदी ही सबसे बड़ा कलंक है भाजपा का और मोदी ही सबसे बड़ा विनाश का कारण बनेगा भाजपा का। क्योंकि भाजपाइयों से हमारा लगाव इसलिए है क्योंकि वो भी इंडियन है, Aadhaar card, voter ID Bharat सरकार का है लगाव, और नागरिक के रूप में ये है, भले वो उजड हो, भले वो सब हम लोगों को जो है कि अंड बंड माँ बहन की गाली देते हों, पाकिस्तान भेजते हों, जिनको अयोध्या में अवधेश प्रसाद पसंद नहीं है, अयोध्या में राम जी का मंदिर पसंद नहीं है, जो राम जी के मंदिर को कह रहे हैं कि हम नहीं जाएंगे, भाजपाई कह रहे हैं कि अब हम राम मंदिर नहीं जाएंगे, तो उनसे मैं कहना चाहता हूँ आओ हमारे पास, हम अफगानिस्तान का दे दे रहे हैं टिकट और चले जाओ अफगानिस्तान।
लगाव रहेगा,
अब तुम लोग छोड़ो भारत, ऐसे गद्दारी का भाषा अब ऐसा देखो, यही वक्त होता है रमन भाई, इसीलिए आदमी को उछल करके बहुत ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए,
ओवर कॉन्फिडेंस में
जुबान गलत नहीं होनी चाहिए। वक्त बदलता है और वक्त बदल चुका है और वक्त और बदलने वाला है। याद करना, फिर कह रहा हूँ, इसी चैनल पे कह रहा हूँ, इसी वक्त कह रहा हूँ, वह दिन दूर नहीं है जब भारत की जनता दौड़ा करके भाजपा वालों को नहीं पीटने लगेगी। भाषा बदलने और नरेंद्र मोदी को पहले दाढ़ी बार बनवावे, चौथी बार मैं आपके इस इंटरव्यू में कह रहा हूँ, नहीं तो खा जाएगा शुद्धक। सनातन का विरोध किया इसने, चुनौती दिया हिंदू धर्म के परंपरा और कर्म पर, बिना दाढ़ी बार बनवाए गया राम मंदिर।
फिर भी हिंदू राष्ट्र बनाने की बात।
कहाँ हिंदू राष्ट्र बना पाएगा? ये गुजराती राष्ट्र बना रहा था, ये गुजराती राष्ट्र बना रहा था, बना उत्तर प्रदेश का सारा ठेका गुजरातियों को, हमारा हिस्सा खाया था ये, ये चोर था। और Rahul Gandhi गलत नहीं कहे थे कि चौकीदार चोर था, चोर है, चोर था, चोर है और चोरी ही करेगा।
अच्छा
तुम्हारा दुर्भाग्य, हमारा दुर्भाग्य पुनः है कि ऐसा निकम्मा, निकृष्ट और नीच सोच वाला पुनः प्रधानमंत्री भारत का बनने जा रहा है।
अच्छा, चलिए लंबी बातचीत हो रही, लेकिन थोड़ा सा और बातचीत कर लेंगे। मैं जानता हूँ मिश्रा जी बड़े बिजी आदमी, हम एक दिन आए लौट के भी चले गए थे। सर ये बात मैं करूँगा कि जो छोटे घटक दल थे उनका क्या होगा? राजभर जी कहते थे कि अखिलेश की साइकिल पंचर और हम यहाँ से मार रहे हैं बाजी, इस बार
राजभर जी को अब गंगा जी में पौड़े हूँ बैठ करके, कुछ नहीं, कहीं नहीं बुलाया जाएगा।
मीटिंग भी नहीं बुलाए गए।
धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, मीटिंग में कहीं बुलाया जाएगा?
अब अब समझ में आएगा। और उससे कहिए, मैंने आपको कहा था पिछले घोसी चुनाव में, हमारी बात नहीं माना। फिर से मैं कहना चाहता हूँ, उस घोसी तो घुसेड़े दिया, मैं उससे कहना चाहता हूँ पुनः कि फिटकिरी खाया करे, वो फिटकरी नहीं खाएगा, जुबान नहीं साफ होगा और अच्छी बात वो बोल नहीं पाएगा।
कि घोसी घुसेड़ देगा।
आप लोगों को बुरा लगता होगा, लेकिन ओम प्रकाश राजभर ने अपने बेटे का राजनीतिक हत्या कर दिया। पुत्र मोह में धृतराष्ट्र बना और बदजुबानी मंथरा के तरह काम कर रहा था। रामायण देखे थे ना,
जी,
मंथरा को देखे हो ना, ये मंथरा था उत्तर प्रदेश के राजनीति का। अब मंथरा ऐसा जो है संतरों के चक्कर में पड़ा कि उसका जो है कि पूरा का पूरा रंग में उतर गया। तो ओम प्रकाश राजभर गोविंदगान है और ओम प्रकाश राजभर को बड़ी और लंबी सोच की राजनीति करनी चाहिए थी। अब तो अखिलेश भी नहीं लेंगे। अब क्यों लेंगे अखिलेश?
अखिलेश भी नहीं लेंगे।
अखिलेश अपमानित होकर के लोगों को गले लगाएंगे। अखिलेश योगी आदित्यनाथ जैसा और amitshah और नरेंद्र मोदी जैसा जो है कि राजनीतिज्ञ है क्या कि गाली सुन के गले लगाएगा?
लंबा अंतराल रहा सर, एक लाख इकसठ हजार कुछ।
अरे राजीव राय वहाँ सुपरस्टार लीडर थे और ज़मीन बनाम आसमान की लड़ाई थी। ज़मीन अगर राजीव राय थे तो आसमान अरविंद राजभर था।
एक भविष्यवाणी और करिए, क्या लग रहा है घोसी अब नहीं जाएंगे वो?
नहीं, अब वो नहीं जाएगा, कभी नहीं जाएगा, कभी भी नहीं जाएगा। और आज के बाद कोई चुनाव भी वो नहीं जीतेगा, ये भी याद रख।
ये भी कह दिया।
हाँ, आज के बाद राजभर और राजभर का पूरा कुनबा चुनाव नहीं जीते।
एंटी रिएक्शन पार्टी इनके खिलाफ ऐसा कैंडिडेट देंगे।
नहीं, जनता उसके खिलाफ है, जनता उसके खिलाफ है, उसका राजभर समाज उसके खिलाफ है। उसने राजभर समाज को कलंकित किया। कह रहा था कि हम हेलीकॉप्टर लेके आ लीला, तीन ठे और लेके आई, तू लोगन के घुमाई। अबे बैलगाड़ी नहीं मिलेगा राजभर तुमको अब।
ये कौन सी भाषा है सर कि तीन तीन हेलीकॉप्टर राजभर समाज को घुमाएंगे, खाना भी खिलाएंगे।
कह रहा था, कह रहा, हाँ हाँ, वो कह रहा था, अपने सभा में कह रहा था। मैं कहना चाहता हूँ कि उसको बैलगाड़ी भी अब नहीं मिलने वाली है, पैदल दौड़ेगा और गुलाटी मारे ऐसा ही भाजपा के डार पर, ऐसा ही बंदरों की तरह गुलाटी मारे, गुलाटी मारता रहे। और ओम प्रकाश राजभर के ऊपर हम बात नहीं करना चाहते।
चलिए, ज़्यादा बातचीत हम नहीं करेंगे, मिश्रा जी से हमने बातचीत किया है, लेकिन चलते चलते सर नीतीश जी को क्या कहेंगे? लगातार उनको लेकर चर्चाएं हैं कि वो रेल मंत्रालय ले रहे हैं, डिफे-, डिफेंस मांग रहे हैं, तमाम चीज़ों को लेकर चर्चाएं हैं।
देखिए, नीतीश जी बहुत ही अच्छे और बहुत ही सुलझे हुए राजनेता हैं। मैं उनका बहुत सम्मान करता हूं और मैं ये उम्मीद करता हूं कि देखिए, गौने गई हुई दुल्हनिया की विदाई होती है और नैहर नैहर होता है, घर घर होता है।
जी
तो अभी वो गए हैं ससुराल, दुल्हन की बन करके वो ससुराल एनडीए में गए हैं।
अच्छा, कुछ दिन
बहुत जल्द ही तलाक होगा इस नई नवेली दुल्हन का, और पुनः वह घर वापस <laughs> आएगी तो इंडिया का सरकार बनेगा। और नीतीश जी को हम लोग वेट एंड वॉच के उस पर छोड़े हुए हैं। नीतीश जी को आत्मबोध होगा और देश की अंतर पुकार को अगर वो सुनेंगे तो इंडिया गठबंधन के साथ आएंगे और राहुल गांधी को, श्री राहुल गांधी जी को अग्रिम अगला प्रधानमंत्री के रूप में वो स्थापित करेंगे।
चलिए, हमारे साथ बातचीत कर रहे थे बनारस वाले मिश्रा जी। अपने बात को लेकर उत्तर प्रदेश नहीं भारत में जाने जाते हैं, कमेंट तो इनको विदेशों से भी आते हैं। हमने बातचीत किया लोकसभा चुनाव 2024 पर चर्चा इनसे किया है और खबरों को दिखाऊंगा, तब तक देखते रहे Hindustan ki bat. नमस्कार।